नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस channel Carz and Bikes detailer में। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे घरेलू तरीकों से हम अपने गाड़ी को बहुत ही आसानी से वॉश कर सकते हैं। इस वॉशिंग के दौरान मैंने pressure washer या foam cannon का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है और हम देख सकते हैं कि इस गाड़ी में डस्ट की एक लेयर बैठ चुकी है, काफ़ी जगह स्पॉट्स और दाग धब्बे नज़र आ रहे हैं। तो ये एक सही टाइम है जब हमें अपने गाड़ी को वॉश कर लेना चाहिए और गाड़ी को रेगुलर वॉश करने से गाड़ी की जो पेंट की फिनिश है वो बनी रहती है और इसकी जो शाइन है वो बरकरार रहती है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि लगभग 2.5 महीने पहले मैंने अपने गाड़ी पर पेंट सीलन लगाया था और उसके बाद लगभग मैं इसे 7 से 8 बार वॉश नॉर्मली कर चुका हूँ। तो दोस्तों, ये है मेरे घर के नल से कनेक्टेड गार्डन होस पाइप और गार्डन स्प्रेयर। आज इसकी मदद से हम अपने गाड़ी को वॉश करेंगे और देखेंगे कि हमें इससे कैसा रिजल्ट मिलता है। तो सबसे पहले स्टेप में हम अपने गाड़ी के पूरी बॉडी को अच्छी तरीके से एक बार पानी से रिंस कर लेंगे। ऐसा करने से गाड़ी के ऊपर जमा हुआ जो डस्ट का लूज लेयर है वो डस्ट निकल जाता है। मैंने वॉशिंग के लिए अपने घर का जो गार्डन होस पाइप है उसका इस्तेमाल किया है, जो कि मेरे घर के नल से कनेक्टेड है और इससे मुझे लगभग एक डिसेंट सा प्रेशर मिल जाता है। हालांकि आप इसका कंपैरिजन बिल्कुल भी pressure washer से तो नहीं कर सकते हैं, बट पानी का प्रेशर इतना काफ़ी है कि जिससे आप अपनी वॉशिंग अच्छी तरीके से कर सकें। अगले स्टेप में हम अपने गाड़ी को फोम वॉश करेंगे। फोम वॉश करने के लिए हमें चाहिए होगा एक गार्डन स्प्रेयर और कार वाश शैम्पू। मैंने इस गार्डन स्प्रेयर में लगभग 2 लीटर पानी यूज़ किया है और शैम्पू के लिए मैं 3M company का कार वाश शैम्पू यूज़ कर रहा हूँ। मुझे ये 3M car wash shampoo काफ़ी पसंद है क्योंकि यह pH neutral shampoo है पीएच न्यूट्रल का मतलब अगर आपके गाड़ी में ऑलरेडी कुछ पेंट प्रोटेक्शन लगा हुआ है, जैसे कि आपने वैक्स अप्लाई किया है या फिर कोई पेंट सीलेंट वगैरह किया है, तो ये शैम्पू आपके पेंट सीलेंट या वैक्स को ख़राब नहीं करता है। बस इसके ऊपर जो भी जमा हुआ डस्ट है, जो भी दाग धब्बे हैं, उसे साफ़ करता है। तो लगभग 2 लीटर पानी में 15 मिलीलीटर कार वाश शैम्पू और उसके बाद हम इसमें पंप करके प्रेशर जनरेट करेंगे और फोम वॉश करेंगे अपने गाड़ी को। तो नेक्स्ट स्टेप में हम इस फोम को अपने गाड़ी की पूरी बॉडी पर अच्छी तरीके से स्प्रे करेंगे। तो दोस्तों, गाड़ी के पूरे बॉडी में फोम को स्प्रे करने के बाद हम लगभग 5-6 मिनट वेट करेंगे। इससे क्या होगा कि यह जो झाग है वो गंदगी पर अपना असर अच्छी तरीके से कर पाएगा, गंदगी को या डस्ट को अच्छी तरीके से लूज़ कर देगा। तो अब लगभग 5 से 6 मिनट के बाद हम अपने गाड़ी को अच्छी तरीके से एक बार पानी से रिंस कर लेंगे। नॉर्मली हम गलती यही पर करते हैं कि फोम लगाने के बाद हम तुरंत ही अपने गाड़ी के बॉडी पर कपड़ा मारना स्टार्ट कर देते हैं। ऐसा करने से क्या होता है दोस्तों कि जो गंदगी है वो कपड़े के साथ मिलकर पेंट के जो फिनिश है उसे धीरे धीरे कुरेदने लगती है और ऐसा करने से गाड़ी पर फाइन स्क्रैचेस और स्वेल मार्क्स आ जाते हैं। तो दोस्तों, अगला स्टेप है हमारा कॉन्टैक्ट वॉश। इसके लिए मैंने एक माइक्रोफाइबर washmit और बचा हुआ शैम्पू और पानी का इस्तेमाल किया है। आपको इस washmit को धीरे धीरे बिना ज़्यादा जोर लगाए अपने गाड़ी के बॉडी पर रब करना है ताकि बचा हुआ जो मैल है वो इससे निकल आए। अगर आपके पास washmit नहीं है तो आप एक साफ माइक्रोफाइबर टॉयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि washmit यूज़ करने से आपके गाड़ी पर स्क्रैचेस कम आएंगे। और आप ध्यान रखें कि एक सेक्शन कंप्लीट हो जाने के बाद आप इस washmit को एक बार रिंस कर लें दोबारा शैम्पू पानी में डुबोने से पहले। इससे क्या होगा कि इसमें फंसा हुआ मैल अच्छी तरीके से निकल जाएगा और दोबारा इस्तेमाल करने पर आपके गाड़ी के बॉडी पर स्क्रैचेस नहीं होंगे।
तो कॉन्टैक्ट वॉश हो जाने के बाद हम अपने गाड़ी को एक बार पानी से फाइनल रिंस कर लेंगे। तो गाड़ी पूरे अच्छे तरीके से रिंस होने के बाद हम देख सकते हैं कि इसके पेंट पर कितनी खूबसूरत वाटर बीडिंग अभी भी हो रही है। इसका मतलब है कि लगभग 2.5 महीने पहले मैंने जो इस पर पेंट सीलेंट अप्लाई किया था वो पेंट प्रोटेक्शन अभी भी मेरे गाड़ी पर काम कर रही है। तो अगर आप pH neutral shampoo का यूज़ करते हो तो उससे क्या होता है कि आपके गाड़ी के बॉडी पर जो भी वैक्स या पेंट प्रोटेक्शन लगा हुआ है वो काफ़ी लंबे समय तक, लगभग 6 से 7 महीने तक वो काम करता है। हालांकि अगर आप कोई दूसरा डिटर्जेंट या हार्श केमिकल वाले शैम्पू यूज़ करते हो तो ये प्रोटेक्शन या वैक्स जल्दी उतर जाता है। तो इस स्टेप में हम अपने गाड़ी को अच्छी तरीके से सुखा लेंगे, इसे ड्राई कर लेंगे और ड्राई करने के लिए हम एक साफ़ और सॉफ्ट माइक्रोफाइबर टॉवल का यूज़ करेंगे। माइक्रोफाइबर टॉवल से अगर आप अपने गाड़ी को सुखाते हो तो फिर इसमें स्क्रैचेस कम से कम आएंगे। और फिर भी आप देख सकते हो कि इस गाड़ी में कहीं कहीं पर वाटर स्पॉट्स नज़र आ रहे हैं, क्योंकि मेरे घर का जो पानी है वो थोड़ा हार्ड है और खारे पानी से जब आप गाड़ी को वॉश करते हो तो ऐसे वाटर स्पॉट्स आ जाते हैं। दोस्तों ये है हमारे कार वॉशिंग का फाइनल स्टेप। तो वॉशिंग के इस फाइनल स्टेप में हमें अपने घर के वाटर प्यूरीफायर या वाटर फिल्टर से लगभग 150 से 200 ml soft water लेकर गाड़ी के पूरे बॉडी पर स्प्रे करना है और एक साफ माइक्रोफाइबर टॉवल से वाइप कर लेना है। नॉर्मली जब हम अपने घर में बाइक या कार को वॉश करते हैं तो घर का पानी आमतौर पर खारा या हार्ड वाटर होता है, जिसके कारण गाड़ी के पेंट पर धीरे धीरे सॉल्ट और मिनरल्स के डिपॉजिट बनने लगते हैं, जिससे उसकी चमक जो है वो धीरे धीरे डल पड़ने लगती है। तो अगर आप गाड़ी वॉश करने के बाद फाइनली सॉफ्ट वाटर से अपने गाड़ी को एक बार वाइप कर लो तो गाड़ी के पेंट पर जमा हुए जो मिनरल डिपॉजिट्स हैं, जो सॉल्ट डिपॉजिट्स हैं, वो उतर जाती है और आपके गाड़ी की जो शाइन है वो बरकरार रहती है। तो दोस्तों वॉशिंग के बाद फाइनली ये है रिजल्ट्स। गाड़ी में एक बहुत ही बेहतरीन शाइन आ चुकी है और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, मेरे इस चैनल को Subscribe करें। मैं आगे भी आपके लिए ऐसे डिटेलिंग वीडियो लाता रहूँगा।